आप जो मेरा ये pan card देख रहे हैं, अगर इस pan card का किसी स्कैमर के हाथ या गलत व्यक्ति के हाथे अगर ये आपका pan card चढ़ जाता है तो इससे आपको क्या हानि हो सकती है, कितना बड़ा नुकसान आपको उठाना पड़ सकता है, आज हम उसी संबंध में आप और हम बात करेंगे। यानी कि जो आपका pan card होता है उसका उपयोग आपकी बैंक अकाउंट खुलवाने से लेके आपकी हर छोटी मोटी फाइनेंशियल, जो भी आप फाइनेंशियल उपयोग करते हैं उसके लिए इसका उपयोग किया जाता है। लेकिन अगर ये pan card आपने किसी स्कैमर के साथ या किसी हैकर के साथ या किसी साइबर ठग के साथ शेयर कर दिया तो आप इससे बहुत नुकसान उठाना पड़ सकता है। आज हम बात करेंगे कि जो आपका pan card है उससे क्या आपको नुकसान हो सकता है और नुकसान हो गया या आपने शेयर कर दिया तो उससे आप कैसे बच सकते हैं, कैसे पता लगा सकते हैं कि आपके जो pan card है इसका कहीं गलत उपयोग हुआ है या नहीं हुआ है। आज हम बात करेंगे कि आपका जो pan card है आपका परमानेंट नंबर होता है, यानी कि जो कि फाइनेंशियल जो सिस्टम होता है उसमें आपका pan card बेहद ही उपयोगी सिस्टम है। तो अपन जैसे बात करेंगे कि आपका pan card, आप लोग क्या करते हैं, कहीं भी जो एक जो एप्लीकेशन होते हैं जो आरबीआई से अप्रूव्ड नहीं होते हैं, स्कैमर्स द्वारा तैयार किए जाते हैं, फेक एप्लीकेशन होते हैं, जो इंस्टेंट लोन एप्लीकेशन होते हैं, उनमें हम क्या करते हैं, उनके द्वारा हमारे से जैसे ही pan card मांगा जाता है अपन क्या करते हैं उनके साथ शेयर कर देते हैं। लेकिन वो लोग आपके pan card का यूज करके, आपके pan card का यूज करने के बाद वो क्या करते हैं, इससे कोई ना कोई छोटा मोटा लोन उठा लेते हैं जिसका सीधा असर आपके क्रेडिट स्कोर पे पड़ता है। यानी कि अगर आपका आपके pan card पे कोई लोन एक्टिव हो गया है और आपको पता नहीं चल रहा है तो उसकी रिकवरी आपके खाते से ही होनी है। तो अपन क्या करते हैं, इस स्थिति में हम घबरा जाते हैं। अपन जैसे ही आपने कहीं pan card आपका, जैसे आपको पता चले कि मेरे pan card का कहीं मिसयूज तो नहीं हुआ है, तो आपको क्या करना है, आप फ्री में अपना क्रेडिट स्कोर आसानी से चेक कर सकते हैं। आप पेटीएम एप्लीकेशन होता है, पेटीएम एप्लीकेशन पे एक सुविधा है, उस पर जाके आप अपने जो पैन नंबर है उसके नंबर डाल के वहाँ से अपना क्रेडिट स्कोर चेक करोगे। क्रेडिट स्कोर चेक करने के बाद आपके नीचे आपके pan card पे जितने भी एक्टिव लोन होंगे या डीएक्टिव लोन होंगे उसकी क्लियर हिस्ट्री आपके सामने शो हो जाएगी। तो आप क्या, जैसे आपका लोन आपको ऐसा लग रहा है कि ये लोन मेरे द्वारा नहीं लिया गया है तथा मेरे क्रेडिट स्कोर में वो लोन शो कर रहा है, तो आप क्या करो, जैसे उस लोन के बारे में डिटेल प्राप्त करो, किस बैंक का लोन है, फिर उस बैंक से आप संपर्क करके वहाँ से अपने लोन के बारे में अधिक जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। और उसके बाद आप एनएसडीएल की जो वेबसाइट है वहाँ जाकर इसके संबंध में अपनी शिकायत दर्ज करा सकते हैं। शिकायत दर्ज कराने का ये मतलब होगा कि अगर आपने लोन नहीं लिया है, आपके एक्टिव लोन में आ रहा है, तो वो लोन एनएसडीएल द्वारा जांच करने के बाद उसको विस्तृत जांच करके फिर उस पर कोई ना कोई निर्णय लिया जाएगा। तो इससे आप एक बच सकते हैं।
आपको pan card है, सबसे बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि आपको अपना pan card कभी भी किसी के साथ शेयर नहीं करना चाहिए, क्योंकि अगर आपने शेयर किया तो उसका मिसयूज होना स्वाभाविक है। तो आप लोग अगर आपके लग रहा है कि आप, क्योंकि pan card हर जगह आपके द्वारा उपयोग किया जाता है, आजकल pan card एक मेडिटेंट्री आपके जो डॉक्यूमेंट्स है उसमें शामिल कर लिया गया है, यानी कि इसकी आवश्यकता हर जगह इसकी पड़ती रहती है, यानी कि pan card का उपयोग बहुत ही ज़्यादा बढ़ गया है। तो आप लोगों को जैसे जैसे इसका उपयोग बढ़ा उसके साथ साथ स्कैमर द्वारा इसको टारगेट किया जा रहा है। तो आप लोग ध्यान रखें, कभी भी अपना pan card किसी अजनबी व्यक्ति, किसी भी साइबर स्कैमर या किसी हर किसी व्यक्ति के सामने शेयर ना करें, अन्यथा इससे आपको बहुत बड़ा फाइनेंशियल लॉस उठाना पड़ सकता है। अगर गलती से आपने कहीं ना कहीं शेयर कर दिया है तो आप जो NSDL की वेबसाइट है उस पर जाके वहाँ से कांटेक्ट करके, संपर्क करके ये पता लगा सकते हैं कि मेरे जो pan card है उसका कहाँ कहाँ उपयोग हुआ है, क्योंकि वहाँ से आपको क्लियरली पता चल जाएगा कि आपका pan card का कहीं मिसयूज हुआ है या नहीं हुआ है। और सेकंड जो है, आप पेटीएम पे जाके आप आसानी से चेक कर सकते हैं कि मेरे जो pan card मैंने किसी के साथ शेयर किया उस पर अभी वर्तमान में कितने एक्टिव लोन है, कभी कितने डीएक्टिव है, या आपका कोई लोन ड्यू तो नहीं है। और अगर आपने वो लोन खुद ने नहीं लिया है तो आप वहाँ जाके अपने बैंक का पता लगा के वहाँ कांटेक्ट करके वहाँ से संपर्क करके फिर NSDL और बैंक के ज़रिए आप अपने लोन के बारे में अपनी शिकायत आसानी से दर्ज करा सकते हैं। वीडियो अगर अच्छा लगा तो अधिक से अधिक दोस्तों तक शेयर करें ताकि जो pan card fraud हो रहा है उससे आप बच सकें, अपने परिचितों को आप बचा सकें। धन्यवाद।